नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। आपके पास भी मुर्गियां होंगी, उन मुर्गियों के माध्यम से आप इनकम कमा रहे होंगे। लेकिन ऐसे में दोस्तों जब नई मुर्गियां अंडों पर आती है तो वहां पर एक दिक्कत आती है। दिक्कत क्या होती है दोस्तों, तो जो मुर्गियां होती है कि जो पहली बार अंडा देती है वह मुर्गियां अंडे देते वक्त दोस्तों वहां पर मर जाती है। ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे की वजह क्या है, क्या इसे टाला जा सकता है? हाँ दोस्तों, अगर आपकी मुर्गी पहली बार अंडे पर आ रही है तो कुछ सावधानी बरतनी होगी, कुछ वहां पर आपको करना होगा जिस माध्यम से 100% आपकी मुर्गी अंडा देते हुए 100% नहीं मरेगी। इसके लिए क्या करना है, कैसे करना है, कौन सी बातों को फॉलो करना है, कौन सी बातों को टालना है, सभी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाई जाएंगी। लेकिन उसके लिए दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधन का जरूर इस्तेमाल कीजिए। रहा होगा आपका Subscribe करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा, और आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य अगर मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। देखिए दोस्तों, समस्या क्या है कि हमारी मुर्गी पहली बार अंडे पर आ रही है। अभी क-, मेरे कितने, अ, मुर्गी पालक भाई है कि जिनके पास उन्होंने क्या किया था कि एक दिन का चूजा लाया था, कि किसी किसी ने 15 दिन का लाया था, किसी ने एक माह का। अभी क्या होता है कि, अ, कोई मुर्गियां 5 माह के करीब करीब अंडे पर आती है, कोई मुर्गियां 5.5 6 माह तक। लेकिन पहली बार अगर मुर्गियां कौन सी भी होने दीजिए अंडा दे रही है तो सावधानी बरतनी होगी दोस्तों, नहीं तो छोटी सी गलती भी हमारे मुर्गियों को वहां पर मार सकती है। लेकिन असल में पहले जानना होगा कि मुर्गियां अंडे देते वक्त क्यों मरती है, मरने की वजह क्या है और उसका सॉल्यूशन क्या है। दोस्तों पहले देखते हैं कि अंडे पर की मुर्गियां क्यों मरती है।
तो दोस्तों, जो मुर्गी पहली बार अंडे पर आती है तो हमें कुछ मालूमात नहीं होती है, तो हम डायरेक्टली क्या करते हैं कि अंडों का प्रोडक्शन बढ़ा बढ़ाने के लिए लेयर फीड का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। अभी लेयर फीड करता क्या है दोस्तों कि मुर्गियों के शरीर में जो अंडा वहाँ पर तैयार होता है उसकी साइज़ बढ़ा देता है। उसमें उस कारणवश जहाँ पर अंडा तैयार होता है वह फॉर्मुलेट भी बढ़ जाता है दोस्तों। ये तो ठीक है, एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन जिस वक्त अंडा बाहर निकलने की प्रोसेस में होता है वहाँ पर जो हो, जो वहाँ पर जो है दोस्तों, जो हम दरवाज़ा कह सकते हैं कि जहाँ से अंडा बाहर निकलेगा दोस्तों, वहाँ की साइज़ कम होती है अंडे की साइज़ ज़्यादा होने की वजह से। एक तो वहाँ पर जो होता है दोस्तों कि ब्लीडिंग होने की संभावना होती है और ऐसी प्रोसेस में अमूमन वहाँ पर अनुभव न होने की परिस्थितियों में ज़्यादा जोर लगाने के कारणवश वह मुर्गी मर जाती है। दूसरी बात क्या होती है दोस्तों कि यह अमूमन देखा जाता है कि अगर लेयर फीड का इस्तेमाल करें तो 15 से लेकर 20 प्रतिशत मुर्गियां पहली बार अंडे देते हुए वहां पर मरती है। लेकिन क्यों मरती है, इसके लिए आपको एक मिसाल देता हूं दोस्तों। एक हाथी है, अगर दरवाज़ा हमारे घर पर चार चार पाँच फीट ऊंचाई का है और हाथी की साइज़ उससे तो ज़्यादा होती है, यह हाथी अगर अंदर आने की कोशिश करेगा तो एक तो दर, दरवाजे को तोड़कर अंदर आएगा, नहीं तो हाथी अंदर आते हुए उसको बहुत ज़्यादा वहाँ पर जो है दोस्तों इंजरी हो जाएगी, यानी कि बहुत ज़्यादा घाव उसे लग जाएंगे। और ऐसी परिस्थितियों में फिर क्या होता है दोस्तों, एक तो दरवाज़ा टूटता है, नहीं तो हाथी ज़ख्मी हो जाता है। फिर ऐसी परिस्थितियों में क्या होता है दोस्तों कि वहाँ पर जहाँ से अंडा बाहर निकलता है, एक तो वह फट जाता है, नहीं तो जो अंडा बाहर निकलता है वह ब्लीडिंग वाला निकल जाता है, जिस कारणवश दोस्तों कौन से भी परिस्थितियों में देखें तो मुर्गियों को वहाँ पर 100% अपनी जान गंवानी पड़ती है। अभी इसका सोल्यूशन क्या है तो दोस्तों इसका एक ही सोल्यूशन है कि अंडे की साइज़ कम रखना। अभी अंडे की साइज़ क्यों बढ़ी थी ये समझना होगा दोस्तों। अगर आप मुर्गियों को लेयर फीड दोगे तो अंडों की साइज़ वहां पर बढ़ती है और अंडों का प्रोडक्शन भी बढ़ता है, क्योंकि मुर्गियों को कैल्शियम, विटामिन डी, वहां पर जो है फास्फोरस, लोहा मिल जाता है और अति वहां पर पोषण होने की परिस्थितियों में अंडा बड़ा बन जाता है। फिर आपका कहना आएगा सर लेयर फीड का इस्तेमाल तो किया जाता है। दोस्तों मैं क्या कह रहा हूँ कि पहली बार जो मुर्गी अंडे पर आती है उसको दो टाइम तक वहां पर लेयर फीड नहीं देना है। दो टाइम का मतलब क्या कि वह 25-30 अंडे यानी कि दो बार अंडों पर नहीं फिर से आएंगी तब तक आपको वहां पर जो है दोस्तों आ, हमें क्या करना है, वहां पर जो इसका इस्तेमाल करना ही नहीं, यानी कि लेयर फीड देना ही नहीं है। एक ग्राम नहीं, दो ग्राम नहीं, कुछ भी नहीं देने का है दोस्तों। अगर हम लेयर फीड ना देंगे तो वहाँ पर अंडों की साइज़ बढ़ेगी क्या नहीं बढ़ेगी। और जो कुदरत है दोस्तों, कुदरत के हिसाब से चलने दीजिए, उसमें आप हमें वहाँ पर जो है दोस्तों बदलाव करने की आवश्यकता नहीं है। अगर हम खिलवाड़ कर देंगे तो उस माध्यम से साइज़ बढ़ेंगे तो मुर्गियों की जान वहाँ पर जाएंगे और हमारा बेवजह लॉस हो जाएगा। ऐसे में पहले पाँच पच्चीस अंडे उन्हें दे दे दीजिए, उसके बाद लेयर फीड शुरू कर दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। तब तक उनकी ग्रोथ भी हो जाएगा, अच्छा खासा उनका शरीर बढ़ जाएगा, जिस माध्यम से दोस्तों वहाँ पर अंडा के अंडे की साइज़ भी बढ़ जाएगी, तो कोई दिक्कत की बात नहीं रहेगी।
यानी कि नई मुर्गियां अंडे पर जब आ रही है तब उन्हें ज़्यादा लेयर फीड नहीं तो ज़ीरो परसेंट लेयर फीड देना है। वहाँ पर 20-25 अंडे जब तक नहीं देती है तब तक आपको लेयर फीड का इस्तेमाल करना ही नहीं है। उसके बाद एक बात ध्यान में रखिए कि हमारे पास मोटरसाइकिल होती है, कोई भी मशीन हो दोस्तों, उस मशीन के अंदर आप अगर ऑयल डालते रहोगे तो मशीन बहुत बढ़िया तरीके से काम करती है और फ्लेक्सिबल रहती है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों आपको मुर्गियों को ऑयल देना होगा। ऑयल कौन सा दे सकते हैं दोस्तों, तो आप, आप वहाँ पर जो है दोस्तों खाने का तेल दे सकते हैं। लेकिन इसका इस्तेमाल कैसा करें दोस्तों, तो आपको इस्तेमाल इस तरीके से करना है। जो सोयाबीन होता है उसका इस्तेमाल अगर आप प्रतिदिन 10 ग्राम प्रति मुर्गी करोगे तो आपको पता है कि सोयाबीन के अंदर 18 से लेकर 20 प्रतिशत तक वहाँ पर सोया तेल होता है, जिस माध्यम से मुर्गियों को वहाँ पर जो है दोस्तों कैलोरीज वगैरह तो मिल जाएंगे, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ऑयल मिल जाएगा। अभी ऑयल मिलने की परिस्थितियों में क्या फ़ायदा होगा कि जहाँ जहाँ पर हड्डियाँ होंगे, जॉइंट्स होंगे और जहाँ से यह अंडा बाहर निकलता है वहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी आ जाएगी। यानी कि एक आध दूसरी बार अंडे की साइज़ थोड़ी बहुत बड़ी भी हो गई तो वहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी आने की परिस्थितियों में अंडा बाहर निकलते हुए ब्लीडिंग नहीं होगी और हमारी मुर्गी मरेगी भी नहीं। ये छोटी छोटी बातें होती है दोस्तों। अगर ये छोटी छोटी बातों को आप अपनाओगे तो 100% यकीनन मैं कह सकता हूँ कि आपके सामने कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और साथ ही में ज़्यादा से ज़्यादा सूखा फीड ना दे दोस्तों ऐसी मुर्गियों को, आप वहाँ पर गीला फीड दे, जिस माध्यम से शरीर के अंदर का जो वहाँ पर सूखापन है वहाँ पर निकल जाएगा, जिस माध्यम से अंडा बाहर निकलते हुए कोई भी तकलीफ नहीं होगी। अगर आप लेयर फीड दोगे, आप सोयाबीन का इस्तेमाल नहीं करोगे और सूखा फीड दोगे तो 100% आपके फार्म की 15 से लेकर 20% मुर्गियां अंडे देते वक्त मर जाएगी। देखिए दोस्तों, आपके हाथों से ही ये हो रहा है, इसलिए हमें इसको टालना होगा। तो यहाँ से आगे जब तक आपकी नई मुर्गी दो बार अंडे देकर तीसरी बार अंडे पर नहीं आएगी तब तक लेयर फीड नहीं देना है। आपको मुर्गियों को अंडे देने की शुरुआत करने की परिस्थितियों में प्रति मुर्गी 10 ग्राम सोयाबीन देना है, जिस माध्यम से शरीरों के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी तैयार होगी और जिस माध्यम से अंडा बाहर आने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद दोस्तों ये सभी बात करते हुए मुर्गियों को सूखा फीड ज़रूर आप 100% ना दे, ज़्यादा से ज़्यादा गीला फीड दोगे तो आपको और भी ज़्यादा फायदा होगा। और इस बात के लिए कोई अलग से मेडिसिन देने की आवश्यकता नहीं, घरेलू उपचार है, इनका इस्तेमाल करके 100% दोस्तों आप अपनी मुर्गियों की ब्लीडिंग को रोक सकते हैं और मुर्गियां मरने का जो प्रतिशत होता है नई मुर्गियां में जो पहली बार अंडे पर आती है उनको भी आप रोक सकते हो। तो इस माध्यम से आगे बढ़िए दोस्तों, कोई दिक्कत की बात 100% नहीं होगी। तो इस तरीके से आगे बढ़ना आपके लिए फ़ायदे का सौदा साबित हो सकता है दोस्तों। अगर आपकी मुर्गी पहली बार अंडे पर आ रही है तो यह सावधानी लीजिए दोस्तों, यह बातें कीजिए और यह बातें टालिए दोस्तों। क्या करना है क्या नहीं करना है अभी आपको समझ में आया होगा।
इस तरीके से तरीके से अगर आप आगे बढ़ोगे तो 100% मैं यकीनन कह सकता हूं कि आपको लाखों का मुनाफा कमाने से कोई भी वंचित नहीं कर सकता है। छोटी बातें होती है, ध्यान से सुन लिया आपने, अभी इसका इम्प्लीमेंटेशन करने की आवश्यकता है। तो इस वीडियो के बारे में क्या है आपकी राय कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। पसंद अगर आया होगा ये वीडियो तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों के पास वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूँगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से फिर एक बार बहुत बहुत आभार।